बिस्तर पर घंटों करवटें बदलने के बाद भी जब नींद नहीं आती है तो मन करता है कि दुनिया में चाहे कोई हमारा सब कुछ ले ले, सारी दौलत ले ले, लेकिन हमें कुछ घंटे चैन की नींद आ जाए। शरीर के साथ साथ मन का स्वास्थ्य भी बिगड़ने लगता है। लगता है कोई एक ऐसा बटन मिल जाए जिसे प्रेस कर दें और हम सो जाएं, बिल्कुल वैसे जैसे हम बचपन में सोते थे। जब कुछ भी नहीं मिलता है तो शुरू होता है नींद की दवाइयों का सिलसिला। इनके जो साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं वो नींद ना आने से भी बुरे होते हैं। कुछ समझ नहीं आता कि क्या करें। जो सबसे आसान तरीका है वो है अपने माइंड को ट्रिक करना, मन को ये बताना कि ये आपकी नींद का समय है। कैसे अपने माइंड को ट्रिक करना है, आइए जान लेते हैं आज के इस वीडियो में। नमस्कार, YogJourney में मैं MadhuChoudhary आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ नींद का एक ऐसा तरीका जो बहुत इफ़ेक्टिव है। बहुत सरल सा तरीका है, लेकिन ये आपके ऊपर बहुत कमाल का असर दिखाएगा। 99% लोगों को ये करने के बाद नींद आती है। देखिए, हमारे मन को ये पता होना चाहिए कि ये हमारा सोने का समय है। इसके लिए एक तो आपका सोने का समय निश्चित हो, दूसरा अगर हो सके तो सोने के कपड़े भी निश्चित हो। कुछ ढीले ढाले आरामदायक कपड़े जो आप सिर्फ सोते समय पहनते हैं वो फिक्स कर लें। और सोने से पहले आपको नहाना है। ये सिर्फ शरीर की शुद्धि नहीं है। हमारा शरीर 5 तत्वों से मिलकर बना है जिन्हें हम पंच महाभूत कहते हैं। तो जब हम अपने शरीर पर पानी डालते हैं, ये भूत शुद्धि होती है। सिर्फ बाहरी नहीं, भीतर से भी शुद्धि होती है। शरीर में 70% पानी है जो न जाने कौन कौन सी भावनाओं को अपने अंदर समेटे बैठा है। जब आपके शरीर के ऊपर पानी गिरता है तो वो सारी भावनाएं इस पानी के बहाव के साथ बहने लगती हैं, शरीर से दूर होने लगती हैं। जब आप सोने से पहले नहाते हैं तो ना सिर्फ शरीर बल्कि मन पर भी बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है। आपका शरीर एकदम रिलैक्स हो जाता है, सारी मसल्स रिलैक्स हो जाती हैं, आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाता है, आपका हार्ट एकदम शांत हो जाता है, शरीर में खून का दौरा अच्छे से होने लगता है, अंग अंग को अच्छे से खून की सप्लाई होती है, इंक्लूडिंग your brain. जब मस्तिष्क को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन मिलती है, खून का दौरा बढ़ता है, तो ये आपके मन को शांत करता है। मौसम के अनुसार आप ठंडा या गुनगुना पानी का चयन करें।
जब 5 मिनट आप इस तरह से स्नान करते हैं तो शरीर में जितनी भी थकान है वो दूर हो जाती है। अगर शारीरिक थकान बहुत ज़्यादा है तो इस पानी में आप थोड़ा सा सेंधा नमक डाल दें। ये आपके शरीर की थकान को, जोड़ों की थकान को एकदम निचोड़ देगा, निकाल देगा बिल्कुल बाहर। अच्छे से स्नान करके जब आप साफ सुथरे ढीले ढाले कपड़े पहनकर अपने बिस्तर पर जाते हैं तो ये सीधा सीधा संकेत है आपके मन को कि अब आपके सोने का समय है। बिस्तर पर लेटते ही आपको नींद आ जाएगी। और एक और चीज़ आप कर सकते हैं, सोने से पहले भ्रामरी का अभ्यास। ये प्राणायाम आपके मन को बिल्कुल शांत कर देगा। जो विचार चल रहे हैं ना, वो रुक जाएंगे। कैसे करना है, इसे आप लेट कर भी कर सकते हैं। आराम से लेट जाएं, आंखें बंद कर लें, गहरा सांस भरें और मकार का साउंड करते हुए सांसों को बाहर छोड़ना, जैसे भंवरा गुंजन करता है। आइए 2-3 राउंड आप अभी मेरे साथ करके देखें, आप पाएंगे अभी की अभी आपका मन कितना शांत हो गया है। आंखें बंद कर लें, सांस भरें। रिलैक्स। इस तरह से जब आप भ्रामरी करते हैं, 11 बार करें, 21 बार करें, उसके बाद जो आपकी नींद होगी वो एकदम आराम से भरी हुई। पूरी रात आपको बुरे सपने नहीं आएंगे, मन एकदम शांत रहेगा और अगली सुबह एकदम ऊर्जा से भरपूर होगी। तो ये एक छोटा सा अभ्यास करके आप अपने ब्रेन को ट्रिक कर सकते हैं कि ये आपके सोने का समय है। कुछ दिन जब आप इसे लगातार प्रयोग करेंगे तो आपको हर दिन बहुत अच्छी नींद आएगी। आपको कभी भी नींद की दवाइयाँ लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। करके देखें और अपने एक्सपीरियंस हम सभी के साथ ज़रूर शेयर करें। अपना ख्याल रखें। नमस्कार।